Asslamualaikum viewers, welcome back to my channel secret chef. आज की रेसिपी है मसाला कबाब। ये कबाब बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमने एक चम्मच ज़ीरा लिया है, दो से तीन लौंग, आधा चम्मच काली मिर्च, छोटी इलायची, थोड़ी सी जावित्री, आधा चम्मच नमक, आठ से दस सूखी मिर्च और आधा चम्मच चाट मसाला और एक चम्मच खटाई ली है। अब इन सारे मसालों को हम इस तरह से पीस लेंगे। इसके बाद यहाँ पर हमने आधा किलो चिकन लिया है, जिसको बहुत अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर आधा कप तेल, चार कटी हुई हरी मिर्च, एक लहसुन, हरा धनिया, एक बड़ी प्याज जो कि फ्राइड है, तीन बड़े चम्मच बेसन, दो बड़े चम्मच मैदा और एक अंडा लिया है। इसके बाद यहाँ पर चार बड़े चम्मच दही और एक चम्मच सूखी मेथी ली है। अब यहाँ पर हम एक एक करके सारी चीज़ें इसमें ऐड कर देंगे और इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ऑयल भी इसमें डाला है। सब कुछ मिक्स करने के बाद हम यहाँ पर इसमें अब थोड़ा सा ऑयल और डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको मिक्सर में ग्राइंड किया है और इसके बाद इसके ऊपर धनिया डाल दिया है और हरी मिर्च और इसको बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब इसको 10 मिनट सेट होने देंगे। 10 मिनट सेट होने के बाद यहाँ पर हम इसको कबाब की शेप दे देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने कबाब बनाकर रख लिए हैं। अब इसको हमें फ्राई करना है थोड़े से ऑयल में। इन Kebabs को हमें डीप फ्राई नहीं करना है और ध्यान रखिएगा मीडियम फ्लेम पर ही हमें इनको फ्राई होने देना है। पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर फ्राई होने के बाद ये कुछ ऐसे नज़र आएंगे।
इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं MASALA KEBABS बनकर तैयार हो गए हैं। ये MASALA KEBABS बनकर बहुत जल्दी तैयार हो जाते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। Thanks for watching.